Bijnor में सिंचाई खंड विभाग द्वारा कराए जा रहे सड़क निर्माण कार्य में घोटाले की गूंज सुनाई दे रही है, जहां सात किलोमीटर लंबी सड़क का शुभारंभ करते ही सड़क टूट गई। सिंचाई खंड विभाग के द्वारा दो करोड़ सोलह लाख अड़तीस हजार रुपए की लागत में तैयार की जाने वाली सात किलोमीटर लंबी सड़क का शुभारंभ करने जब सदर विधायक Suchi Chaudhary पहुंची तो सड़क पर नारियल फोड़ने की तैयारी की गई। जैसे ही विधायिका ने सड़क पर नारियल फोड़ने के लिए पटका तो नारियल नहीं टूटा, लेकिन सड़क टूट गई। जिसके बाद गुस्साए विधायिका Suchi Chaudhary और उसके दर्जनों समर्थक विभाग के कर्मचारियों पर घोटाले का आरोप लगाते हुए वहीं पर धरने पर बैठ गए। सूचना पर डी एम Bijnor ने सड़क निर्माण कार्य में घोटाले को लेकर टीम गठित कर दी है और मामले की जांच की जा रही है।
तो वहाँ जैसे आपने नारियल फोड़ा, नारियल तो फूटा नहीं लेकिन सड़क फूट गई, क्या बारा क्या कहना है इस बारे में?
हम कल सिंचाई विभाग द्वारा एक सड़क सड़क का निर्माण किया जा रहा है जो कि लगभग एक करोड़ सोलह लाख और अड़तीस हज़ार का प्रोजेक्ट है। ये लगभग साढ़े सात किलोमीटर की सड़क है जो कि सात सौ मौके पे तैयार हो चुकी थी। तो विभाग के द्वारा हमें उसके शुभारंभ के लिए बुलाया गया था। जब हम वहाँ पहुँचे तो हमने जैसे ही सड़क के ऊपर नारियल को तोड़ा तो नारियल नहीं टूटा और सड़क उखड़ गई। तो हमने उसके बाद उसमें चेक किया तो उसमें बहुत ही अनियमितता पाई गई है, मानक के अनुरूप उसमें कार्य नहीं किया गया। हमने उसका शुभारंभ वहीं पर रोक दिया गया है। फिर हमने डी एम से बात की, डी एम से तुरंत तीन अधिकारियों की उन्होंने एक टीम गठित की जिनको वहाँ पे भेजा गया। तो लगभग हम वहाँ ढाई से तीन घंटे हम लोग वहाँ पे बैठे रहे जब तक वो टीम आई। उसका मटेरियल हमने सैंपलिंग के लिए भरवाया है ताकि उसकी अच्छे से जांच हो सके और बाकायदा ढाई से तीन घंटे हम इसीलिए वहाँ बैठे रहे ताकि वो पूरा प्रोसीजर हमारे सामने हो। हमने अपने सामने ही उसको सील लगवा के उसको रखवाया गया, जांच के लिए भिजवा दिया गया।
अच्छा मैम, इसमें जो आरोपी हैं जो भी हैं, तो उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की जा रही है?
निश्चित तौर पर उस पर कार्रवाई की जाएगी। और जो हमें लग रहा है अभी शुरू में देखे, क्योंकि जब हम वहाँ बात कर रहे थे, वो जो ठेकेदार था उससे जब हम बात कर रहे थे तो इतना जवाब या इतनी पैरवी ठेकेदार नहीं कर रहा था जितनी उसकी ठेकेदार की पैरवी सिंचाई विभाग का एक्शन और जे ई कर रहे थे। तो हमें लग रहा है और निश्चित तौर पे हमारे डी एम से भी बात हो चुकी है, डी एम ने भी हमें ये आश्वस्त किया है कि इस पर कठोर से कठोर कार्रवाई की जाएगी और जो भी मानक है उसके अनुरूप ही वो सड़क बनाई जाएगी।
अच्छा मैम, ये सात सात किलोमीटर की सड़क बननी थी लेकिन सात सौ किलोमीटर पे आप उद्घाटन करने चले गए, इस बारे में क्या कहना है?
उद्घाटन करने नहीं, हम शुभारंभ करने गए थे और सड़क का एक जांच करने गए थे कि वो सही बन रही है या नहीं बन रही है। ये लगभग साढ़े सात किलोमीटर की लिंक रोड ये बहुत कई गांव को जोड़ेगी और इस गांव इधर क्षेत्रवासियों की काफ़ी लंबे समय से इसकी डिमांड चली आ रही थी, तो उसी के शुभारंभ के लिए हम गए थे।